ओम नमस्षवाए वास्तु ग्यान गंगा यूटूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है दोस्तों सामन के दोरान आपको यह उपाय करने चाहिए इन उपायों को गन्ने से धन, संतान, सुक, सौभागी की प्राप्ती होती है सामन के दोरान भगवान बोलेनात की पूजा अर्चना का विशेश मैं तो बताया गया है मानने ता है कि सामन के इस पवित्र महीने में भगवान सिव को बेलपत्र चड़ाने से बगतों के सभी कश्ट दूर हो जाते हैं और घर में सुक, संती, सम्रदी का बास होता है दन बैबव और सुक सांती के लिए सामन मास में आपको यह उपाय जरू करने चाहिए चिन मैलाओं को संतान का सुक नहीं मिल पा रहा है उनको भी सामन के महीने में भगवान सिव का पूजन करना चाहिए सामन के महिने में मैलाओं को घर में साप सपाई का विशेश रूप से द्यार नगना चाहिए सामन के महिने में आप करोध ना करें घर में कोई भी तामसक चीज नहीं बननी चाहिए सामन के मेने में धन प्राप्ति के लिए नेमेत रूप से महाकाल बोले नात के पूजा करनी चाहिए ऐसा करने से व्यक्ति की सभी मनो कामनाय पूरी हो जाती है दोस्तों नम्मर एक माननेता एकी सामन सोमार के दिन भगवान सिव को पाँच बेल पत्र और पाँच चावल के दाने चड़ाने चाहिए साथी दूद और सैसे अवसे करना चाहिए जब आप भगवान का अवसे कर रहे हूं उस समय आपको संकल्प बोलना है फिर आपको पाँच चावल के दाने पाँच सिवलिंग पर पाँच बेल पत्र के साथ में चड़ाने हैं इससे बोलेणात प्रसन नोकर के मनवांचित भल प्रदान करते हैं मैलाओं को इस दिन पीपल ब्रक के नीचे पांच दीपक जलाकर के या पंच मुखी दीपक जलाकर के परक्रमा करने चाहिए और अपनी चा बोल करके वहां पर एक कच्चे सुंत का धागा लपेटना चाहिए जो न मैलाओं को संतान का सुक नहीं मिल पा रहा है या जिनके धन में बरकत नहीं हो पा रही है कर्ज वड़ता जा रहा है उनको अवश्य ही यह उपाय करना चाहिए दोस्तों नम्मर दू अगर आपके बिवा में देरी हो रही है तो सामन के 500 मार को सिबलिंग पर 108 बेल पत्र चड़ाने चाहिए बेल पत्र अरपित करने के बाद में भगवान सिब के सामने ओम नमश्वाय मंतर का जाप करना चाहिए माता पारवती और भगवान सिब को एक मोली का धागा साथ बार या तीन वाल लपेटना चाहिए ऐसा करने से घर में भरपूर धनाता है दोस्तों सामन के महीने में घर में मनी प्लान्ट का पोदा सपेद अक का पोदा जरूर लगाना चाहिए इससे माता लच्मी का घर में आगमन होता है दनल आपके लिए अगला उपाय अगर आप भी घर में फिजूल के खर्चों से परिशान है और घर में पेंसा नहीं ठिकता है सामन के सौमार के दिन भगवान सिब को पांच बेल पत्र चड़ाए और उन पत्तों को तिजोरी में रख ले माननता है कि ये सौपाय से घर में कभी भी धन की कभी नहीं होती और दलेद्रता दूर हो जाती है सुक्षम्रदी के लिए सामन के महीने में कुछ चीजे लाकर के घर में जरूर रखनी चाहिए इन उपाय को करने से माता लच्मी प्रसन हो जाती है जैसे पिली कोडी, मयूर पंक, गोमते चक्र, हल्दी की गाठे ये चीजें घर में लाकर के रखनी चाहिए और नेमत रूप से स्री माहलच्मी नमाहा मंत्र का जाप करना चाहिए ऐसा करने से माता लच्मी प्रसन हो जाती है सामन के महीने में गर या बगीचे में बेल का पोदा लगाना ब्यादी शुम माना जाता है ऐसा करने से दन दौलत की कभी कमी नहीं रहती है और मालच्मी हमेशा ही महरवान रहती है दोस्तों आर्थिक संगर से मुक्ति के लिए सामन के महीने में मगवान सिर्फ की विदी विदान से पूजा करें और उन्हें बेल पत्र सपेद आग के पुष्प कता धतूरे का फल जरूर अरपन करना चाहिए पूजा के बाद कम से कम तीन बेल पत्र पर ओम नवस्वाय लिख करके आप सिवलिंग पर चनाएं और दो रुद्राग चनाए उसके बाद में इनको तिजोरी में रखना चाहिए ऐसा करने से माता लचमी जी प्रसंद हो जाती हैं सुक और सम्रदी का बास होता है जीवन में आरे सारे कश्ट और परिशानिया दूर हो जाती हैं दोस्तो संतान प्रापति के लिए जोत्य सास्त्र के अंसार संतान सुकी प्राफ्थी के लिए बेल पत्र के उपाय का बहुत ही मंघलकारी उपाय बताते ही, इसके लिए अपनी आयु के जितनी बेल पत्र ही के तरगलनें और उसे गाए के दूद में डोबो दें, पूजा के समय भोले नात को यह बेल पत्र अर्पित करें, माननता है, इस उपाय से जातक को संतान का सुख प्राप्त होता है। उन बेल पत्रों में से एक बेल पत्र लाकर के खा लेना चाहिए। इससे हर प्रकार की मनुकामना पूरी हो जाती है। और संतान का सुक प्राप्त होता है। अगर आपको बेवाइक जीवन में दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा हैं, तो सौमार के दिन पती पत्री दोनों मिलकर के भगवान सिब और माता पारवती की पूजा करें, और भगवान सिब को बेल पत्र अरपत करें, खीर का प्रसाद भगवान को अरपत करना चाहिए, मैलाओं को माता पारवती को सिंगार की सामिगरी अरपत करनी चाहिए, ऐसा करने से आपके बेवाइक जीवन में खुशा लियाएंगी, और जीवन में आ रहे सारे कष्ट और परिशानियां दूर हो जाती हैं, दोस्तों सामनमास में अगर नेमित रूप से भगवान सिव की पूजा करते हैं, तो अब अबसी आपको लाब मिलता है, जिन मैलाओं को संतान का सुक नहीं मिल पारा है, वे अपनी आयों के हिसाब से बेलपत्र और उतने ही चावल के दाने लेकर के भगवान सिव के सामने आप किसी प्लेट में रख दें, फिर ओम नमस्वाई मंत्र का जाप करते हुए आपको संकल्प करना हैं, ग्यारे लोंग भी उसमें डाल देनी हैं, अब ये सारी सामगरी ओम नमस्वाई मंत्र का जाप करते हुए सिविलिंग पर समर्पित करते जाना हैं, साथ ही अगर आपको सपेद आकी पुष्प मिल जाते हीं, तो वो ये भी चड़ा दें, उसके इबाद में सिफ चालीसा का पार्ट करना हैं, उसके बाद में आप एक बेल पत्र और ग्यारेच चाबल के दाने उठा लें, इनको आपको खाना हैं, ऐसा करने से संतान का सुख प्राप्त होता हैं, दनव प्राप्ति के लिए सामन के महीने में सपेद आकी जड़, बेल के, पेड़ की जड़, और बट ब्रक्य की जड़ ये तीनों जड़ लाकर के आपको सिवलिंग पर समर्पित करनी हैं, उसके बाद में महा से उठा लेनी हैं, और माता लच्मी के सामने रख देनी हैं, श्री माल लच्मी नमा मंतर का जाप करना हैं, ओम गंगरपती नमा मंतर का जाप करना हैं, उसके बाद में पीले कपड़ चाहिए अब इन सामन को आप घर में रखें या व्योपार इस तल पर रख दें इससे जीवन में कभी भी आपको धन की कमी मैसूस नहीं होगी सामन मास का महीना बड़ा ही पवित्र महीना है अगर आप सामन के सोमार के ब्रत रखते ही और साथ ही उपाई करते ही तो आपको बहुत बड़ा लाब मिलेगा अगर आप ब्रत ना करें तब भी आप उपाई कर सकते ही इससे आपकी हर मनोकामना पूरी होगी सावन के महीने में धन प्राप्ति के लिए यह उपाई बेहदी चमतकारी और प्रभावसाली हैं जो महला है पुरुस इन उपाईं को करते ही उनकी नोकरी में प्रमूशन मिलता है घर में धन आता है शुक और सांती रहती है जीवन में कभी भी कोई कश्ट नहीं होता सौमार के दिन गौमाता का पूजन करना चाहिए सौमार के दिन नंदी जी के कान में अपनी इच्छा बोलनी चाहिए जब भगवान सिव के आप पूजा कर रहे हो उस समय नंदी जी के कान में अपनी इच्छा बोल देनी चाहिए ऐसा करने से मनो कामना पूरी हो जाती है सौम्मार के दिन पीपल ब्रक्य के नीचे दीपक जला करके अगर कच्चे सुम्त का धागा लपेटते हैं और जो इच्छा बोलते हैं वह इच्छा सिग्री ही पूरी हो जाती है साथी बेल का जो पेड होता है बेल पत्र का उस पर भी आपको एक धागा बांदेना है वहाँ पर दो हली चूड़ी बांदेनी है ऐसा करने से अटल सौबागी प्राप्ती का बरदान मिलता है और माता पारवती प्राप्ती का अशिर्वात देती है दोस्तों सौमार के दिन जो मेलाएं सिंदूर माता पारवती को अर्पत करती है सिंगार के साथ में और चूड़ियां अर्पत करती है उनको अटल सौबागी प्राप्ती का बरदान प्राप्त होता है सोमार के दिन आपसे करने से भगवान से प्रसन नो करके घर में सुक और सम्रदी का भास करते हैं जीवन में आ रहे सारे कष्ट और परिसानिया दूर हो जाते हैं दोस्तो मुझे मीता आपको ये जानकारी बहुत ही अच्छी लगयोगी आप भी नेमेत रूप से महाकाल बोले नाथ के पूजा करें बोले नाथ प्रसन नो करके आपकी हर मनुकामना पूरी करेंगे घर में सुक और सम्रदी का भास होगा संतान का सुक मिलेगा ओम नमो भगवते बास देवा नमा ओम नमस्यवाए